नमस्कार, बहुत स्वागत है देख रहे हैं ज्योतिष ज़रा हटके, आपके साथ मैं हूं आपका astrofriend santosh santoshi। भगवान शिव की तरफ इधर हम आपको खूब ले चल रहे हैं क्योंकि सावन का महीना चल ही रहा है। सावन के आगे पीछे भी दो खास दिन होते हैं, एक प्रदोष और एक सोमवार, जब शिव को पूजते हैं, आराधना करते हैं। आज हम आपको बताएंगे कि आप क्या अर्पित करें शिवलिंग पर जिससे आपके तमाम ग्रह शांत हो जाए। पिछले दिनों एक वीडियो में हमने राहु को शांत करने के लिए विशेष प्रयोग बताया था। आज हम सात साल की चलने वाली केतु दशा को शांत करने का प्रयोग बताएंगे। अगर किसी की केतु की दशा चलती है तो वो बहुत कंफ्यूज्ड रहता है, उसको कई तरह की दिक्कतें और परेशानियां आती रहती हैं, कई तरह से उलझा रहता है, कई तरह से चिंताओं में फंसा रहता है। केतु एक बहुत बड़ा कंफ्यूज्ड ग्रह तो है ही है, साथ ही साथ वैराग्य और भक्ति का भी कारक होता है। बट अगर पीड़ित अवस्था में है, दूषित अवस्था में है, गलत जगह उपस्थित है, जैसे छठे में बैठा है, आठवें में बैठा है, तो आपको कई तरह से ये परेशान करेगा, कुटुंब सुख का नाश कर देगा, साथ ही साथ धन का अपव्यय भी कराएगा। आप क्या कर रहे हैं आपको पता भी नहीं चलेगा। आप बहुत ज़्यादा परेशान हो सकते हैं, बहुत ज़्यादा नुकसान ले सकते हैं। आपको बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है। तो सोच समझ करके कदम बढ़ाते हुए कदम बढ़ाते हुए सोच समझ करके आप आगे बढ़िएगा, जिससे आपको किसी तरह का दिक्कत परेशानी ना हो और केतु के शुभ फल को प्राप्त करें। क्या अर्पण करना है? कुशा ले आइएगा, कुशा। आपको कुशा ले आना है। यह एक प्रकार की घास होती है जो पंसारी की दुकान, पूजन सामग्री की दुकानों पर इसी नाम से मिल जाती। कुशा का आसन ले लीजिएगा, तीस पैंतीस रुपए का मिलेगा। उसमें से इतना सा लकड़ी निकालना है। इतनी सी लकड़ी के छोटे छोटे सात टुकड़े कर लीजिएगा। इन टुकड़ों को एक कटोरी में रख लीजिए और उसमें थोड़ा सा गंगा जल डाल दीजिए और जाकर शिवलिंग के पास इसे शिवालय पर, शिवलिंग पर अर्पित करते हुए ओम केंग केतवे नमः, ओम केंग केतवे नमः, ओम केंग केतवे नमः, इस मंत्र का जाप करिएगा।
कटोरी लेकर वापस आ जाइए और उसमें से एक कुशा का टुकड़ा लेकर कागज में फोल्ड करके पर्स में, बटुए में कहीं पर भी रख लीजिएगा हमेशा के लिए। भैया केतु का प्रभाव बहुत पॉजिटिव हो जाएगा, लाभ मिलेगा, आपका मस्तिष्क खुलेगा, आप अच्छा सोचेंगे, प्यारा सोचेंगे। हम उम्मीद करते हैं कि आपको समझ में आया होगा और ये प्यार यूं ही हमारे साथ बनाए रखिएगा। आज के लिए इतना ही। विषय आदि कुछ देना चाहें तो कमेंट बॉक्स में आप दे सकते हैं। और भगवान शिव की कृपा आप सब पे बनी रहे, हम सब पर बनी रहे। और एक बार फिर से अनुरोध करते हैं कि आप लोग हमारे मासूम सवाल फिल्म जो आगामी 5 अगस्त को रिलीज़ हो रही है आपके नज़दीकी सिनेमाघरों में, उसका official Facebook page, Instagram page, YouTube channel आदि पर ट्रेलर पड़ा हुआ है, देख लीजिएगा। जल्दी ही गीत से भी आपका परिचय कराएंगे एन ट्वेंटी सेवन म्यूजिक पर जाकर। फिलहाल आज के लिए इतना ही, हमें अनुमति दीजिए। महादेव आप सबकी रक्षा करें। नमस्कार, श्री राधे।